कार्मिक द्वारा अचल संपत्ति का विवरण ऑनलाइन करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी एस एस ओ I D को ओपन करना है।
एक जनवरी से इकतीस जनवरी तक आप अपना IPR ऑनलाइन करें। आईपीआर प्रत्येक कार्मिक को ऑनलाइन करना है, चाहे आपके पास प्रॉपर्टी हो चाहे न हो। और जो प्रोफेशन वाले कार्मिक हैं आपको भी ये IPR ऑनलाइन करना है। तो इसके लिए इजीली आप अपनी एसएसओ आईडी को ओपन करें। ओपन करेंगे तो ये इंटरफेस आता है, जिसमें यहाँ देखिए लेफ्ट साइड के अंदर प्लस का निशान दे रखा है और नीचे एक आइकन दे रखा है बिना प्लस का। तो प्लस वाले आइकन पे हमें क्लिक करना है। यहाँ देखिए राजकाज के नाम से कई ऑप्शन दे रखे हैं, लेकिन यहाँ राजकाज आईपीआर अलग से दिया हुआ है, आपको यहीं क्लिक करना है, जिसमें अचल सम्पति विवरण भी दे रखा है। क्लिक कीजिए।
ये इंटरफेस आए तो यहाँ सेंड एनीवे पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ आपसे पूछा गया है please enter your S S O I D and click on fetch detail to retrieve data from S S O and S I P F. यहाँ आपको अपनी एस एस ओ I D को फिल करना है। अपनी एस एस ओ I D को फिल करने के बाद यहाँ फेच डिटेल तो नीले अक्षर में आ रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी आईडी, आपके Aadhaar number, date of birth और आपकी पूरी डिटेल आपके सामने यहाँ शो हो जाएगी। शो होने के बाद आप इसको अच्छे से चेक कर लीजिएगा। नीचे नीचे आप एक लाइन लिखी है, please confirm that above details specially employee ID, Aadhaar number, mobile number and email ID are correct. अगर ये सब सही है तो आप इसे यस करेंगे, अगर सही नहीं है तो आप इसको नो करेंगे। सही है तो यस और सही नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे। अब ये डाटा अगर सही नहीं हो तो आपको करना क्या है, please update your details in SSO. तो आपको ये डिटेल अपनी एसएसओ आईडी में अपडेट करनी है। जिन कार्मिकों के IPR Module में rajkaj app में उनकी date of birth, mobile number, Aadhaar card सही नहीं आ रहे हैं, उनको एसएसओ आईडी को अपडेट करना है। तो इसके लिए जब आप अपनी एसएसओ आईडी को ओपन करते हैं तो यहाँ अपनी एम्प्लॉय आईडी के पास एक पेन का निशान है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो आपकी डिटेल यहाँ ओपन हो चुकी है। तो आप यहाँ अपना Aadhaar number, date of birth यहाँ अपडेट कर दीजिए। अपडेट करने के बाद आप इसको सबमिट करेंगे और उसके बाद फिर से rajkaj app में चलेंगे। जिन कार्मिकों का डाटा गलत है, अपडेट करने का तरीका बता दिया है आपको एसएसओ से अपडेट कैसे करना है। अब जिनका डाटा बिल्कुल सही है तो आप यहाँ यस पे क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर्सनल डिटेल में सैल्यूटेशन चूज़ करना है, तो यहाँ चूज़ करेंगे तो मिस्टर मिसेज सब आ जाएंगे, तो आप यहाँ चूज़ कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ हिंदी और इंग्लिश में अपने नाम फिल करने हैं। जैसे यहाँ नाम फिल करते हैं आप तो हिंदी में अपने आप आ जाएंगे, जिन्हें आप अगर हिंदी में त्रुटि है तो सही भी कर सकते हैं। ये डिटेल फिल करने के बाद आपको यहाँ नीचे आना है, मैप सर्विस डिटेल, अपनी सर्विस डिटेल को मैप करना है। तो इसके लिए आप यहाँ जो सर्च का आइकन आ रहा है उसको आप क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो आपको अपना डिपार्टमेंट चूज़ करना है। जैसे ये आईपीआर है, एक शिक्षक की भरी जा रही है एलिमेंट्री एजुकेशन डिपार्टमेंट की, तो एलिमेंट्री एजुकेशन डिपार्टमेंट मैं चूज़ कर रहा हूँ और यहाँ नीचे आपके आपको ओके कर देना है। ओके कर देने के बाद यहाँ दो नंबर में सर्विस टाइप पूछा गया है, तो आप यहाँ सर्विस टाइप पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अपनी कैटेगरी के अनुसार अपनी सर्विस टाइप को चूज़ करें। जैसे तृतीय श्रेणी अध्यापक को यहाँ सब ऑर्डिनेट सर्विसेज भरना है, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ आपसे कैडर पूछी गई है, तो कैडर में यहाँ आ चुका है Rajasthan elementary education subordinate services, तो क्लिक करेंगे। और उसके बाद डेजिग्नेशन है तो यहाँ सर्च पे क्लिक करेंगे। सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपकी ग्रेड आ चुकी है और यहाँ नीचे ओके पे क्लिक क्लिक करने के बाद post name teacher grade third और post name in Hindi teacher grade third आ चुका है। क्लिक करेंगे तो यहाँ ऑप्शन आएंगे, आपको यहाँ ऑल पे क्लिक करना है। ऑल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके सामने नीचे डिटेल आ चुकी है।
अब आप यहाँ अपने डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग ऑफिस नेम में फिल करेंगे, तो ये एजुकेशन डिपार्टमेंट की आईपीआर है तो एजुकेशन भरेंगे और ऑफिस कैटेगरी में उसके बाद आप डिपार्टमेंट पर क्लिक करेंगे
और यहाँ सर्च करेंगे। सर्च करेंगे तो यहाँ सभी आ जाएंगे। तो नीचे यहाँ एलिमेंट्री एजुकेशन डिपार्टमेंट है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद ये डिटेल आपकी यहाँ आ जाएगी और जब आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ सेव पे क्लिक करें। सेव पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पूछा जाएगा do you want to save the details, तो यस पे क्लिक करेंगे। अब rajkaj app पे प्रोफाइल अपडेट हो चुकी है।
जैसे ही क्लिक करते हैं ये इंटरफेस आता है। अब जो न्यू कार्मिक हैं या जिनके एसएसओ में कुछ गड़बड़ आ रही है तो सबसे पहले एसएसओ आईडी में जाकर अपनी प्रोफाइल को अपडेट करें। अपडेट है फिर भी एक बार ओटीपी देकर वेरीफाई कर लीजिए। और जब आप इस इंटरफेस में आ जाएं तो सबसे पहला काम जो आपको करना है, इस आईडी में एंटर होते ही, इस इंटरफेस में आते ही अपडेट प्रोफाइल यहाँ क्लिक करना है।
यहाँ आएंगे तो देखिए आपकी डिटेल दे रखी है, इसे अच्छे से चेक कीजिए। इसके अंदर जो बदलने वाली चीज़ है हर साल में वो है आपका बेसिक पे। अब जो बेसिक पे है वो आप चेंज करेंगे और नीचे कैप्चा भरते हुए आप इसको सबमिट कर देंगे और सेव कर देंगे। इसके बाद आईपीआर में चलेंगे। अब देखिए जिनके पास प्रॉपर्टी नहीं है उनको क्या करना है। जैसे इस इंटरफेस में आते हैं अपडेट प्रोफाइल के बाद please check to fill IPR with no property return, इस पर क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे आपको लिखना है नो प्रॉपर्टी या I have no property भी टाइप कर सकते हैं और सबमिट आईपीआर। आपको ये काम करना है इतना ही, और आप एक ओटीपी के द्वारा इसे वेरीफाई कर दीजिएगा। आपका आईपीआर है यहाँ भरा जा चुका होगा। बहुत ही ईजी है। फिर भी कोई समस्या आती है तो आप एसएमएस करें, वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।